कल तक कोरोना से लगभग मुक्त हो चुके दिग्रस तहसील में अब दोबारा कोरोना संक्रमण की धड़ल्ले के साथ वापसी हुई। ऐसे में गुरुवार को 32 एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का इजाफा हुआ है, जिसमें एंटीजन 24 और आरटीपीसीआर के 8 मरीजों का समावेश है। इस बीच 25 एक्टिव पॉजिटिव से नेगेटिव में तब्दील हुए मरीजों के बाद तहसील में कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या फिलहाल इक्यासी बताई जा रही है।
दिग्रस शहर और तहसील फिर एक बार कोरोना संक्रमण का केंद्र बनता जा रहा है। गौरतलब है कि यहाँ बीते आठ दिनों में 100 से ज्यादा कोरोना एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्ज की गई। ऐसे में 8 फरवरी से 18 फरवरी के बीच 25 लोग नेगेटिव में तब्दील हुए हैं। इस बीच खबर लिखने तक यवतमाल जिले में शुक्रवार कर्फ्यू की स्थिति पर खबरें प्रसारित हो रही थी, जिसमें रात 10 से सुबह 9 बजे तक कर्फ्यू जारी रहेगा। ऐसी जानकारी सोशल मीडिया और टीवी चैनलों पर जारी खबरों में दी जा रही है। जबकि इसी बीच यवतमाल जिलाधिकारी की ओर से भी कोरोना संक्रमण रोकथाम के संबंध में जारी सूचना पत्र में लॉन्स, हॉल, मंगल कार्यालयों आदि सही भीड़ भाड़ वाले इलाकों के लिए विशेष रूप से विभिन्न शर्तों और नियमों की चेतावनी नुमा सूचना जारी कर दी गई है। बहरहाल इस दौरान कोविड केयर केंद्र के व्यवस्थापक डॉक्टर अभय गोविंदवार ने बताया कि कोविड केयर के माध्यम से गुरुवार को 32 निजी अस्पताल में 17 पॉजिटिव रिपोर्ट आने से कोरोना एक्टिव पॉजिटिव मरीजों के आंकड़े में भारी इजाफा हो चुका है। तहसील ही नहीं, जिले सहित राज्य भर में कमोबेश यही स्थिति होने से राज्य सरकार की ओर से विभिन्न शर्तों के साथ कर्फ्यू शुरू किया जा रहा है, जिसमें दिन के समय कुछ सात से आठ लोगों की छूट देकर लोगों को कोरोना से बचने की हिदायत दी जा रही है। ऐसे में कोरोना की वापसी को लेकर सतर्कता बरतने का जिम्मा अब जनता का भी है, ताकि दोबारा हमें लॉकडाउन के मुसीबत भरे समय से गुजरना ना पड़े। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।